आज की वीडियो का टॉपिक है कि कैसे हम AC को DC में और DC को वापस AC में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस चीज़ में बहुत से लोगों को दिक्कत होती है कि कैसे AC वोल्ट को DC में कन्वर्ट करें और फिर कभी हमें 12 वोल्ट की बैटरी से उसको AC में कन्वर्ट करना है किसी बॉल या किसी चीज़ को चलाने के लिए, तो उसको कैसे कन्वर्ट किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम AC वोल्ट को DC में कैसे कन्वर्ट करना होता है वो सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं साढ़े सात सौ वोल्ट AC पे है, तो इसको ऑन करते हैं। उसके बाद यहाँ वोल्टेज चेक करते हैं। एक मिनट फ्रेंड्स, तो फिर आप देख सकते हैं यहाँ two thirty eight volt AC आ रहा है। तो अब इसको DC में कैसे कन्वर्ट करें, तो सबसे पहले मैं यहाँ से लाइन कट करता हूँ। और एक और बात फ्रेंड, कभी भी आप ऐसा एक्सपेरिमेंट या प्रैक्टिकल करते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोल्ट के साथ, तो आपको हमेशा सीरीज टेस्टिंग लैम्प से करना चाहिए। कभी भी गलती से दोनों पॉइंट शॉर्ट होते हैं तो आपका बॉल जल जाएगा, आपका घर में शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। तो मैंने यहाँ लाइट ऑफ कर दिया। अब फ्रेंड, अगर आपको AC वोल्ट को DC में कन्वर्ट करना है तो आपको एक सामान की जरूरत पड़ने वाली है जिसका नाम ब्रिज rectifier है। और तो फ्रेंड, मार्केट में रेडीमेड ब्रिज rectifier भी आते हैं, लेकिन आप अपने घर में भी ब्रिज rectifier बना सकते हैं। कैसे बनाना है, तो उसके लिए आपको डायोड की जरूरत पड़ेगी। चार AC diode. Diode दो टाइप के होते हैं, AC और DC का। आपको नहीं पता जाके वीडियो देख सकते हैं, मैंने बना रखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने one N four double zero seven चार डायोड की मदद से एक ब्रिज rectifier बना लिया है। अगर आपको ये बनाना नहीं आता तो मैंने अलग से बहुत डिटेल वीडियो बना रखी है, आप जाके देख सकते हैं, मैं नीचे लिंक दे दूंगा। तो देखिए फ्रेंड, ब्रिज rectifier है। अब मैं इसको AC लाइन देता हूँ। तो देता एक मिनट, मैंने यहाँ लाइन ऑफ कर रखा है। फ्रेंड, अगर आपको इस सब चीज़ का नॉलेज नहीं है तो आपको ऐसा प्रैक्टिकल नहीं करना चाहिए। अगर आपको नॉलेज है तभी आप प्रैक्टिकल करें। तो मैं यहाँ लाइन देता हूँ डायोड पे, ब्रिज rectifier पे। उसके बाद इसके आउटपुट पॉजिटिव और निगेटिव में चेक करते हैं। ये जो आपका सिल्वर पट्टी है आपका पॉजिटिव और जो ब्लैक पट्टी है निगेटिव आता है। तो चलिए आप चेक करते हैं कि ये जो AC वोल्ट है DC में कन्वर्ट हुआ कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसको DC 1000 वोल्ट पे लगाता हूँ। उसके बाद इसको ऑन करके इसका वोल्टेज चेक करते हैं। तो एक मिनट, तो फिर आप देख सकते हैं यहाँ दो सौ अठारह वोल्ट DC हो चुका है। अब मैं वापस एक बार यहाँ AC वोल्ट चेक करता हूँ। मैंने AC वोल्ट लगाया, उसके बाद इसका AC वोल्टेज चेक करते हैं। तो यहाँ AC वोल्ट दो सौ पैंतीस अड़तीस आ रहा है। मतलब फ्रेंड, हम इसको जब AC को DC में कन्वर्ट करें तो हल्का वोल्टेज डाउन हुआ है। तो इसका क्या उपाय है, इसके लिए आपको एक कैप्टर लगाना पड़ेगा जिससे फिल्टर हो वोल्टेज। क्योंकि फ्रेंड, कभी भी AC को DC में कन्वर्ट कर दे थोड़ा बहुत वोल्टेज डाउन होता है, उसके लिए आपको कैप्टर का यूज करना होगा। तो फ्रेंड, आप सीख गए कैसे AC वोल्ट को DC में कन्वर्ट किया जाता है। अब चलिए बताते कैसे DC वोल्ट को AC में कन्वर्ट किया जाता है।
तो फ्रेंड DC वोल्ट को AC में कन्वर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले एक ट्रांसफार्मर की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि फ्रेंड जो आपका 12 वोल्ट DC होगा उसको AC में कन्वर्ट किया तो 12 वोल्ट ही AC निकलेगा, वो 220 वोल्ट नहीं हो जाएगा। तो उस 12 वोल्ट को 220 वोल्ट करने के लिए आपको एक ट्रांसफार्मर की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो फिर आपका ट्रांसफार्मर क्या करेगा, एक स्टेप अप कर देगा वोल्टेज को। लेकिन फ्रेंड बहुत से लोग यहाँ गलती करते हैं, क्या करते हैं, डायरेक्ट यहाँ इसके आउटपुट में या बॉल कनेक्ट करते हैं और डायरेक्ट यहाँ बैटरी से वोल्टेज देने लगते हैं। लेकिन फ्रेंड मैं आपको बता दूँ, अगर आप डायरेक्ट किसी भी ट्रांसफार्मर में DC वोल्ट देते हैं तो आपका ट्रांसफार्मर जल जाएगा, क्योंकि फ्रेंड आपका ट्रांसफार्मर फ्रिक्वेंसी पे काम करता है। फ्रिक्वेंसी क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो आप DC वोल्ट किसी भी डायरेक्ट ट्रांसफार्मर को नहीं दीजिए। तो फ्रेंड देखिए, किसी भी DC वोल्टेज को AC में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होता है, उसको फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करना होता है। क्योंकि फ्रेंड हमारे घर में जो AC वोल्टेज आती है उसमें 50 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी होता है। तो अब ये फ्रीक्वेंसी में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, तो फ्रेंड या ट्रांजिस्टर की मदद से या आपके मोस्फेट या आईसी की मदद से किसी भी DC वोल्ट को फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट किया जाता है। फ्रेंड आपका AC वोल्ट में पॉजिटिव निगेटिव होता है, लेकिन उसमें फ्रीक्वेंसी होता है। जैसे फ्रेंड आपकी DC में पॉजिटिव निगेटिव फिक्स है, जो पॉजिटिव है वो पॉजिटिव ही रहेगा, जो निगेटिव है वो निगेटिव ही रहेगा। लेकिन आपके AC में ऐसा कोई फिक्स नहीं होता है, वो कभी भी चेंज है, क्योंकि फ्रेंड जो फ्रीक्वेंसी होता है वो कुछ इस तरह होता है। देखिए जब ऊपर नीचे ऊपर नीचे बार बार चेंज होता है, आप कभी आपका पॉजिटिव निगेटिव आता है, कभी आपका निगेटिव पॉजिटिव आता है, तो फ्रीक्वेंसी होता है। तो फिर आपका फ्रीक्वेंसी में क्या होता है, जो आपका घर का सामान होता है, चाहे वो एलईडी बल्ब हो या कोई भी AC सामान हो, वो एक सेकंड में 50 बार ऑन होता है ऑफ होता है, लेकिन आपको दिखता नहीं। जैसा कि आप एक वीडियो देख पा रहे हैं, इसको मैंने एक ट्यूबलाइट के सामने जाके कैमरा से रिकॉर्ड किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको लग रहा हो कि ये ट्यूबलाइट बार बार जल रहा है, बुझ रहा है, मतलब ऑन ऑफ हो रहा है। तो फ्रेंड ऐसा ही होता है, लेकिन हमें नॉर्मल आँख से पता नहीं चलता है कि हमारा ट्यूबलाइट बार बार जल रहा है, बुझ रहा है। तो फ्रेंड फ्रीक्वेंसी यही होता है। अब फ्रेंड आपको किसी भी DC वोल्टेज को AC में कन्वर्ट करना है तो मैंने आपको पहले बताया, आपको या ट्रांजिस्टर चाहिए या मोस्फेट चाहिए। ये फ्रेंड क्या करता है, आपके वोल्टेज जो DC वोल्ट है उसको फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट होता है, जिससे आप, जिससे आपका जो DC वोल्ट है AC में कन्वर्ट हो जाता है। फ्रेंड इसको आप चाहे तो हाथ से भी कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड वो पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैं आपको बताया था एग्जांपल के लिए। तो फ्रेंड आपको क्या करना है, एक जो बैटरी का निगेटिव है उसको ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी सेक्शन देना है, क्योंकि फ्रेंड आप ट्रांसफार्मर को उल्टा करेगा तो ही आपका स्टेप अप होता है, अगर सीधा किया तो आपका स्टेप डाउन हो जाता है। तो आपको एक डायरेक्ट जो निगेटिव है बैटरी का उसको इस पर देना है बारह वोल्ट बैटरी, और उसके बाद जो आपका पॉजिटिव जो बैटरी का बोलता है और जो आपका एक ट्रांसफार्मर का बोलता है, आपको उसको एक सेकंड में पचास बार आपस में टकरा के निकल करना होगा। आपको एक सेकंड में उसको बार बार टच करके पचास बार टच और अनटच करना होगा, मतलब बार बार ऐसे लगाना टाइप का होगा, जिससे आपका फ्रीक्वेंसी जनरेट होगा और आपका एलईडी बल्ब जल जाएगा। तो फ्रेंड AC को DC में और DC को AC में ऐसे ही कन्वर्ट किया जाता है। और फ्रेंड अगर आप मुझे कमेंट करते हैं कि मुझे DC को AC में कन्वर्ट करके लाइव दिखाओ किसी सर्किट के मदद से, तो मैं DC को AC में कन्वर्ट करने का एक सर्किट बना के आपको लाइव दिखाऊंगा। तो उसके लिए मुझे कमेंट चाहिए, आप कमेंट करते हैं मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो फ्रेंड अगर आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए मिलते किसी और वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।